हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान मां और बच्चे की सेहत की जांच करने के लिए कई तरह के टेस्ट और स्कैन किए जाते हैं। प्रेगनेंसी के 18th week से 21st week के बीच किए जाने वाले इस टेस्ट को मिड प्रेगनेंसी टेस्ट के नाम से भी जाना जाता है। मिड प्रेगनेंसी टेस्ट को मेडिकल साइंस की भाषा में एनॉमली स्कैन कहा जाता है। एनॉमली स्कैन के द्वारा mother के womb की जांच की जाती है और इसके द्वारा womb में पल रहे बच्चे और मां की सेहत का पता लगाया जाता है। anomaly scan के जरिए फीटस के सेक्स का भी पता लगाया जा सकता है, लेकिन आपको बता दें कि womb में पल रहे बच्चे के सेक्स की जांच करना इलीगल है। मिड प्रेगनेंसी टेस्ट या एनॉमली स्कैन के जरिए आप फीटस के बॉडी की डेवलपमेंट और उसमें मौजूद डिफेक्ट्स के बारे में जान सकते हैं। एनॉमली स्कैन के समय तक womb में पल रहे बच्चे के ऑर्गन्स का डेवलपमेंट शुरू हो जाता है और ऐसे समय में बच्चे की सेहत और उसके शरीर की जांच करने के लिए यह स्कैन बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। तो दोस्तों, आइए आज के इस वीडियो में हम इस टेस्ट के बारे में डिटेल में जानते हैं। दोस्तों, यह टेस्ट प्रेगनेंसी के 18 से 21वीं सप्ताह के बीच यानी मिड प्रेगनेंसी के दौरान किया जाता है। यह एक प्रकार का अल्ट्रासाउंड टेस्ट है जिसके जरिए अनबॉर्न चाइल्ड की हेल्थ की थॉरो एग्जामिनेशन की जाती है। इस टेस्ट में फीटस के बॉडी के सभी अंगों की डेप्थ एग्जामिन होती है। एनॉमली स्कैन में अनबॉर्न बेबी की प्लेसेंटा की पोजीशन का भी पता लगाते हैं और एमनियोटिक फ्लूइड के अमाउंट की जांच करते हैं और साथ ही उसके बॉडी के डेवलपमेंट के बारे में भी जानकारी ली जाती है। इस अल्ट्रासाउंड टेस्ट में बेबी के brain, heart, face, stomach, intestine, kidney और स्पाइनल कॉर्ड की डिटेल जांच होती है। एनॉमली स्कैन के जरिए ही डॉक्टर बच्चे की अम्बिलिकल कॉर्ड और प्लेसेंटा की पोजीशन का भी जांच करते हैं और साथ ही मां के पेट में बच्चे की मूवमेंट का भी पता लगाया जाता है। दोस्तों, अगर इस टेस्ट के दौरान बच्चे की हेल्थ में कोई प्रॉब्लम दिखती है तो डॉक्टर उसका इलाज करते हैं। इस टेस्ट के जरिए आप बच्चे की सेहत का सही अंदाजा लगाकर समय रहते उसका निवारण भी कर सकते हैं। एनॉमली स्कैन के जरिए पेट में पल रहे बच्चे की सेहत से जुड़ी छोटी से छोटी प्रॉब्लम की भी जांच की जाती है। कई बार इस टेस्ट के दौरान कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स के बारे में पता चलता है जो फ्यूचर में होने वाली प्रॉब्लम्स का कारण बन सकती है। ऐसे में इस टेस्ट के बाद डॉक्टर उन प्रॉब्लम्स के डायग्नोसिस के लिए इलाज कर सकता है। मिड प्रेगनेंसी या एनॉमली स्कैन के जरिए हम अनबॉर्न बेबी के हेल्थ स्टेटस, बर्थ डिफेक्ट और क्रोमोसोमल प्रॉब्लम्स या ट्विंस बेबी के प्रेजेंस का भी पता लगा सकते हैं। दोस्तों, एनॉमली स्कैन या मिड प्रेगनेंसी टेस्ट के जरिए डॉक्टर को अनबॉर्न बेबी के हेड और ब्रेन के बारे में 98% तक की जानकारी, हार्ट के प्रॉब्लम से रिलेटेड 50%, चेहरे और होंठ की 75%, ऑर्गन के डेवलपमेंट के बारे में 60%, स्पाइनल कॉर्ड से जुड़ी समस्याओं के बारे में 90% तक की जानकारी और किडनी से जुड़ी प्रॉब्लम्स के बारे में 84% तक की इंफॉर्मेशन मिल जाती है। दोस्तों, इस स्कैन का प्राइमरी पर्पज यह सुनिश्चित करना है कि बच्चा किसी एबनॉर्मलिटीज के बिना अच्छी तरह से ग्रो कर रहा है। एनॉमली सोनोग्राफर स्कैन के दौरान कई बातों की जांच करता है, जैसे कि सोनोग्राफर यह जांच करेगा कि बच्चे का हार्ट सही तरीके से डेवलप हो रहा है और कार्य कर रहा है या नहीं। साथ ही सभी आर्टरीज और वेन्स जो ब्लड को हार्ट से ले जाती है उसकी भी जांच की जाती है। इसमें क्लेफ्ट लिप के लिए बच्चे की चेहरे की जांच की जाती है। हालांकि क्लेफ्ट लिप को डिटेक्ट करना काफी मुश्किल होता है और इस प्रॉब्लम को स्कैन के जरिए हमेशा पकड़ा नहीं जा सकता।
इस टेस्ट में सोनोग्राफर जांच करता है कि आपके बेबी में दो किडनी है या नहीं और यूरिनरी ब्लैडर भर रहा है या नहीं। इसमें आपके बच्चे के सिर के आकार की भी जांच की जाती है और ब्रेन से जुड़ी प्रॉब्लम्स की पहचान की जाती है। इसके साथ ही सोनोग्राफर इस बात की भी जांच करता है कि बच्चे की स्पाइनल कॉर्ड ठीक से विकसित हो रही है या नहीं और पीठ की स्किन इसे ठीक से ढकती है या नहीं। इस टेस्ट के जरिए सोनोग्राफर यह भी जांच करते हैं कि क्या सुरक्षा प्रदान करने के लिए बेबी की चारों ओर पर्याप्त एमनियोटिक फ्लूइड है या नहीं, और साथ ही स्कैन के दौरान प्लेसेंटा की पोजीशन भी जांची जाती है। यदि आपके यूटेरस में प्लेसेंटा नीचे स्थित है तो आपका डॉक्टर आपको इसकी सूचना देगा। इस कंडीशन को प्लेसेंटा प्रीविया के रूप में जाना जाता है और थर्ड ट्राइमेस्टर में इसके लिए एक और अल्ट्रासाउंड सजेस्ट किया जाता है ताकि यह जांच की जा सके कि क्या प्लेसेंटा यूटेरस के सर्विक्स से मूव किया है या नहीं। साथ ही सोनोग्राफर स्कैन के दौरान आपके बच्चे के शरीर के अंगों को भी मापेगा और प्रेगनेंसी के उस स्टेज के दौरान स्टैंडर्ड ग्रोथ चार्ट के साथ इसकी तुलना भी करेगा। दोस्तों, आमतौर पर एनॉमली स्कैन या मिड प्रेगनेंसी टेस्ट करवाना मैंडेटरी नहीं होता है, लेकिन अनबॉर्न बेबी के हेल्थ के कंडीशन का पता लगाने के लिए डॉक्टर इस टेस्ट को रिकमेंड कर सकते हैं। यह टेस्ट लगभग 20 मिनट में होने वाला एक अल्ट्रासाउंड टेस्ट है, जिसमें सोनोग्राफर अल्ट्रासाउंड प्रोब या ट्रांसड्यूसर को पेट पर घुमाकर बेबी की पोजीशन की जांच करते हैं। यह एक रिस्क फ्री प्रोसीजर है जिसे कराने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती। एनॉमली स्कैन के बाद अगर बच्चे की हेल्थ से जुड़ी प्रॉब्लम सामने आती है तो उसे बेहतर ढंग से समझने के लिए डॉक्टर कुछ और टेस्ट की सलाह दे सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूं एनॉमली स्कैन के बारे में दी गई ये जानकारी आपको पसंद आई होगी और आप इसे समझ भी गए होंगे। दोस्तों, ऐसे ही इंफॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो के अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें।